केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण राज्य मंत्री कैलाश चौधरी ने राजस्थान में किसानों को टिड्डी से फसलों को हुए नुकसान की भरपाई करा, करने का आश्वासन दिया है। उन्होंने कहा कि प्रदेश सरकार से टिड्डी दल से फसलों को हुए नुकसान की गिरदावरी करवाकर केंद्र सरकार को भेजने का आग्रह किया है। कैलाश कैलाश चौधरी सोमवार को Barmer और जालौर में टिड्डी प्रभावित क्षेत्रों का दौरा कर टिड्डी दल से फसलों को हुए नुकसान का जायजा ले रहे थे। इस दौरान कैलाश चौधरी ने किसानों और स्थानीय निवासियों के साथ इस समस्या को लेकर बातचीत की। कैलाश चौधरी ने कहा कि टिड्डी दल से फसलों को हुए नुकसान के लिए किसानों को मुआवजा दिलाने दिलाने के लिए राज्य सरकार से तय समय में केंद्र को गिरदावरी रिपोर्ट भेजेगी। केंद्र सरकार मुआवजे के बाद किसानों की हर संभव सहायता करेगी। आपको बता दें कि पाकिस्तान की सीमा से लगे इस रेगिस्तानी इलाके में इस बार अच्छी बारिश होने से खेतों में बाजरा सहित कई तरह की फसलें लहलहा रही हैं, लेकिन पड़ोस से आई टिड्डी दल ने किसानों की उम्मीदों और आशाओं पर पानी फेर दिया है। कैलाश चौधरी ने विभाग के अधिकारियों के साथ ही टिड्डी प्रभावित क्षेत्र का दौरा कर किसानों की समस्या की जानकारी ली है। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार किसानों का दर्द समझेगी और इससे राहत दिलाने के लिए हर संभव प्रयास करेगी। गौरतलब है कि कैलाश चौधरी Barmer संसदीय क्षेत्र से सांसद हैं। अब बढ़ते हैं।